C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर चालीस, Sabaq-7, नज़्म बरसात, नज़्म निगार इस्माइल मेरठी।
वो देखो उठी काली काली घटा, है चारों तरफ छाने वाली घटा। घटा के जो आने की आहट हुई, हवा में भी एक सनसनाहट हुई। घटा आन कर मेह जो बरसा गई, तो बेजान मिट्टी में जान आ गई। ज़मीं सब्जे से लहलहाने लगी, किसानों की मेहनत ठिकाने लगी।
सफ़ा नंबर इकतालीस।
जड़ी बूटियाँ पेड़ आए निकल, अजब बेल पत्ते, अजब फूल फल। हर एक पेड़ का एक नया ढंग है, हर एक फूल का एक नया रंग है। हजारों फुदकने लगे जानवर, निकल आए गोया के मिट्टी के पर। जहाँ कल था मैदान चटियल पड़ा, वहाँ आज है घास का बन खड़ा। ये दो दिन में क्या माजरा हो गया कि जंगल का जंगल हरा हो गया।
नज़्म निगार इस्माइल मेरठी। एक लफ्ज़ और मानी।
सनसनाहट,
ऐसी आवाज़ जो हवा के चलने से पैदा होती है।
मेह,
बारिश।
लहलहाना,
सब्जे या दरख्तों की डालियों का हवा से हिलना, लहराना, झूमना।
पर निकल आना,
उड़ने के काबिल हो जाना।
चटियल मैदान,
वो मैदान जहाँ कोई दरख्त या हरियाली ना हो।
माजरा।
वाक़या, किस्सा। सफ़ा नंबर बयालीस। दो, गौर कीजिए।
बरसात से किसान को कई फायदे होते हैं। फसल लहलहा उठती है, अनाज पैदा होता है और फल फूल निकल आते हैं।
निकल आए गोया के मिट्टी के पर। यहाँ ज़मीन पर फुदकते हुए परिंदों और जानवरों को शायर ने मिट्टी के पर निकल आना कहा है।
इस नज्म में आहट और सनसनाहट दो लफ्ज आए हैं। ऐसे ही कुछ और अल्फाज भी आप बोलते हैं, जैसे भिनभिनाहट, खड़खड़ाहट, सरसराना वगैरह।
अपने उस्ताद से इन लफ्जों के मानी मालूम कीजिए।
तीन, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ, घटा का रंग कैसा है?
बे, घटा के आने का पता कैसे चलता है?
जीम, बेजान मिट्टी में जान किस वजह से आई?
दाल, बरसात से किसान को क्या फ़ायदा हुआ?
हे, हर एक पेड़ का एक नया ढंग है, से आप क्या समझते हैं?
वाओ, बरसात की वजह से जंगल कैसा हो गया? चार, इन मिसरों को सही लफ्ज से पूरा कीजिए।
अलिफ, घटा के जो आने की खाली जगह हुई।
सफ़ा नंबर तैंतालीस। बे, घटा आन कर खाली जगह जो बरसा गई।
जीम, हजारों खाली जगह लगे जानवर।
दाल, जहाँ कल था मैदान, खाली जगह पड़ा।
हे, के खाली जगह का जंगल हरा हो गया।
पाँच, दिए हुए लफ्जों में जो इस्म हैं उनके गिर्द दायरा बनाइए।
घटा, पेड़, काली, आना, हवा, पत्ता, हरा, बरसा, जंगल, मिट्टी, जड़ी, नया, निकल, में, उठी, चटियल, अजब, लहलहाने, किसान, फूल।
छः, नज्म के मुताबिक हर शेर को मुकम्मल कीजिए।
अलिफ, जमी सब्जे से लहलहाने लगी।
खाली जगह,
बे, हर एक पेड़ का एक नया ढंग है।
खाली जगह,
जीम, हजारों फुदकने लगे जानवर।
खाली जगह,
दाल, जहां कल था मैदान चटियल पड़ा।
खाली जगह,
हे, ये दो दिन में क्या माजरा हो गया।
खाली जगह। सफ़ा नंबर चवालीस। सात, नज्म में जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं उनके गिर्द दायरा बनाइए।
काली, घटा, रहट, जमीन, खेत, किसान, मेहनत, अजब, आम, सब्जे, दरख्त, पेड़, जंगल, नीला, हरा, सेब, जानवर, पर।
आठ, मिसाल के मुताबिक दिए हुए लफ्ज़ों के सही जोड़े बनाइए।
मिसाल, बेल, पत्ते,
मिट्टी,
फूल,
जड़ी,
मंगल,
ढंग,
फल,
बूटियाँ,
पानी,
रंग।
जंगल।
इन लफ्ज़ों को कॉलम अलिफ और कॉलम बे में मिसाल के मुताबिक लिखिए। नौ। इस नज्म में लफ्ज़ बेजान आया है जो दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है। इसका मतलब है मुर्दा या मरा हुआ। इसी तरह दिए हुए लफ्ज़ों में बे लगाकर लफ्ज़ बनाइए।
मिसाल, बे, जान, बेजान।
खाली जगह नाम,
खाली जगह, कार।
खाली जगह सब्र,
खाली जगह, सुध।
खाली जगह सहारा। सफ़ा नंबर 45। दस। खाके में दिए हुए हुरूफ को तलाश करके तस्वीरों के नाम लिखिए।
मिसाल, यहाँ एक मूली की तस्वीर दी गई है।
यहाँ एक गेंद की तस्वीर दी गई है।
यहाँ बतख की तस्वीर दी गई है।
यहाँ एक तितली की तस्वीर दी गई है।
यहाँ एक फूल की तस्वीर दी गई है।
यहाँ एक मछली की तस्वीर दी गई है। सफ़ा नंबर 46। दायरों में चार फलों के नाम बेतरतीब हुरूफ की सूरत में दिए गए हैं। उन्हें तलाश कीजिए और लिखिए।
पहले दायरे के हुरूफ हैं अलिफ, रे, अलिफ, वाव, रे, वाव, गाफ, नून।
दूसरे दायरे के हुरूफ हैं सीन, अलिफ, रे, नून, बड़ी ये, मीम, बे, दाल।
सबसे छोटे दायरे में है अलिफ।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे Sabaq-7, नज्म बरसात। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.